Hey guys what's up and welcome back to Shailesh editing zone. Then आज की इस वाले वीडियो में हम करने वाले हैं कुछ इस टाइप की फ़ोटो एडिटिंग जो देखने में काफ़ी औसम सी लग रही है और इस फोटो को हम लोग बेहद सिंपल तरीके से एडिट करने वाले हैं। तो इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मजा आने वाला है, तो अभी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा और इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किए तो जाके फॉलो भी कर लीजिएगा। वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। तो चलिए इस वाले वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। हाँ तो भाई सबसे पहले आपको क्या करना है, Snapseed ऐप को ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद आप लोगों के सामने कुछ इस टाइप की इंटरफेस दिख जाएगी। तो सबसे पहले आपको इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर देनी है। क्लिक करने के बाद आप जिस भी फ़ोटो को एडिट करना चाहते हैं उसे सिंपली यहाँ से ले लेंगे। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मैं इस वाली फ़ोटो को एडिट करना चाहता हूँ तो मैं इसे ले लूँगा और लेने के बाद सिंपली आपको साइड में एक पेंसिल वाला आइकन दिख रहा होगा, तो इस वाले आइकन पर हम लोग क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद आपको ऐसे नीचे आना, आप लोगों के सामने एक विंटैग का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर हम लोग क्लिक कर देंगे। Then guys click करने के बाद आप लोगों को ऐसे यहाँ पे चला जाना है लास्ट नंबर पे ट्वेल्व और ऐसे नीचे आना और इसकी सिचुएशन को हम लोग फुल्ली डिक्रीज कर देंगे और सबसे लास्ट वाला नंबर है जो विंटैग का, इसको थोड़ा सा हम लोग कम कर देंगे। Then guys इतना सारा सेटिंग करने के बाद आपको सिंपली इस राइट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देनी है। क्लिक करने के बाद ऊपर साइड में आपको क्रॉस तीर का आइकन दिख रहा होगा, तो इस वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे। व्यू एडिट पे क्लिक करेंगे, विंटैग पे क्लिक करके हम लोग यहाँ से ब्रश को ले लेंगे। ब्रश को लेने के बाद इस वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपका साइज जो है ऑटोमेटिक जीरो हो जाएगा। तो अपने बॉडी से कुछ इस टाइप से इस इफेक्ट को हम लोग रिमूव कर लेंगे, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। और बहुत ही बारीकी से करिएगा, थोड़ा सा टाइम देकर, तभी ये परफेक्ट तरीके से रिमूव होगा। तो मैं जल्दी जल्दी से कर लेता हूँ। हाँ तो गाइज आपको ऐसे इरेज कर देने के बाद सिंपली आपको इस राइट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद सिंपली आपको यहाँ से बैक हो जानी है। और बैक हो जाने के बाद आप लोगों को क्या करना है, फिर से इस पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको सीधे ऐसे नीचे चले आना हो। नीचे आने के बाद आप लोगों के सामने एक डबल एक्सपोजर का ऑप्शन मिल जाएगा, तो हम लोग इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और एक पीएनजी को, म्यूजिक पीएनजी को हम लोग ऐड कर लेंगे, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वहाँ से जाके आप सारे बैकग्राउंड पीएनजी को लोड कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं इस पीएनजी को ले लूँगा और लेने के बाद कुछ इस टाइप से इसे छोटा करूँगा और छोटा करने के बाद कुछ इस टाइप से कोने में लगाऊंगा और यह इस वाले आइकन पे क्लिक करके हम सिंपली यहाँ से ऐड कर देंगे इसको। ऐड करने के बाद आपको सिंपली इस राइट पे क्लिक कर देना है।
राइट पे हम लोग सिंपली यहाँ से क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद आपको फिर से इस पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है। अगेन आपको इस डबल एक्सपोजर पे क्लिक कर देनी है, प्लस पे क्लिक करके और एक लाइट की पीएनजी को हम लोग ऐड कर लेंगे और उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वाले लाइट पीएनजी को हम लोग ऐड कर लेंगे और ऐड करने के बाद कुछ इस टाइप से जो मैं म्यूजिक पीएनजी ऐड किया हूँ उसके ऊपर लगाएंगे और इस वाले आइकन पे क्लिक करके सिंपली इसे भी हम लोग ऐड कर देंगे। और ऐड करने के बाद इस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और इसकी ओपेसिटी को हम लोग कम कर देंगे, लगभग इतना कर देंगे। और इतना करने के बाद आपको सिंपली इस राइट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देनी है और क्लिक करने के बाद आपको अगेन क्या करना है, इस पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे। फिर से आप लोगों को डबल एक्सपोजर में जाना है, प्लस पे जाना है और एक पीएनजी को फिर से आप लोगों को ऐड कर लेना है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इसे भी हम लोग यहाँ से ले लेंगे और लेने के बाद सिंपली इस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और सिंपली इसे भी हम लोग ऐड कर देंगे। Then guys add करने के बाद सिंपली आपको इस राइट पे क्लिक कर देनी है। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर साइड में इस क्रॉस तीर के आइकन पे क्लिक करना है, व्यू एडिट पे क्लिक करेंगे, डबल एक्सपोजर पे क्लिक करके हम लोग यहाँ से ब्रश को ले लेंगे और इस वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे और साइज यहाँ से हम लोग का जीरो हो जाएगा। और इस बार हम लोग अपनी पूरे बॉडी से इस इफेक्ट को हम लोग रिमूव करेंगे, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। Then guys remove करने के बाद सिंपली आपको इस राइट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देनी है और यहाँ से आप लोगों को बैक हो जाना है। और फिर से आप लोगों को क्या करना है, इस पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और ऐसे ऊपर चले आएंगे। आप लोगों के सामने एक वाइट बैलेंस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली हम लोग वाइट बैलेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद इसकी पहला जो ऑप्शन है इसको हम लोग प्लस में लगभग ट्वेंटी कर देंगे और ट्वेंटी करने के बाद सिंपली आपको इस राइट पे क्लिक कर देनी है। और अगेन आपको क्या करना है, इस पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे और ऐसे नीचे चले आएंगे। आप लोगों के सामने डबल एक्सपोजर पे क्लिक करेंगे, प्लस पे क्लिक करेंगे और एक पीएनजी को हम लोग फिर से ऐड कर लेंगे म्यूजिक लवर वाला, और इसको छोटा करके कुछ इस टाइप से इसके ऊपर लगा देंगे। और लगाने के बाद इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सिंपली यहाँ से ऐड कर देंगे और यहाँ से हम लोग राइट पे क्लिक कर देंगे। Then guys right पे क्लिक करने के बाद आपकी फ़ोटो कुछ इस टाइप से एडिट हो जाएगी। और फिर से आपको क्या करना है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आप लोगों को पोर्ट्रेट कर देनी है, आपकी फेस जो है स्मूथ हो जाएगी। और पहले ऑप्शन को ऐसे इंक्रीज करेंगे थोड़ा सा, और इंक्रीज करने के बाद सिंपली आपको इस राइट पे क्लिक कर देनी है और आप लोगों की फ़ोटो कुछ इस टाइप से बन के तैयार हो जाएगी, जो देखने में काफ़ी औसम सी लग रही है। और इस फोटो को हम लोग सेव करने के लिए इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सिंपली हम लोग एक्सपोर्ट कर लेंगे। I hope guys आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, चैनल पर ना तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम।